नमस्कार दोस्तों, आज का DICTATION 80 शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। आदरणीय सभापति महोदय, जैसा कि माननीय सदस्य जानते हैं, आजकल महानगरों में मादक पदार्थों का प्रयोग बढ़ता जा रहा है। विराम। यह बीमारी दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। यहाँ तक अब तो शिक्षा संस्थानों में भी मादक पदार्थों के बढ़ते हुए इस्तेमाल से भयानक समस्या पैदा हो गई है। विराम। मेरा सरकार से निवेदन है कि इसके निदान के लिए युद्ध स्तर पर कार्य हो, ताकि आज की युवा पीढ़ी इसके चंगुल से शीघ्र निकल सके। विराम। मैं समाज के हर वर्ग से अपील करता हूँ कि वह सरकार का साथ दे, ताकि समय रहते इस समस्या को हल किया जा सके, ताकि यह बीमारी काबू से बाहर न निकलने पाए। विराम। Para change. आखिर मादक पदार्थों के सेवन के पीछे क्या कारण हैं? क्यों अधिक से अधिक हमारी युवा पीढ़ी इसकी ओर भागती नजर आती है? मेरे विचार में इसका एकमात्र कारण यह है कि मादक पदार्थों का कारोबार सबसे पहले अधिक लाभदायक कारोबार है। विराम। कुछ अंतरराष्ट्रीय गिरोह, विशेषकर अमेरिका में बैठे लोग मानव जाति पर यह घातक प्रहार कर रहे हैं। यहाँ तक कि पंजाब में तनाव उत्पन्न करने के लिए भी मादक पदार्थों के तस्करों से मिले धन का प्रयोग किया जा रहा है। विराम। पंजाब सीमा पर।
कुछ तस्करों को पकड़े जाने पर तथा उनसे पूछताछ करने पर इस तथ्य की पुष्टि भी हो चुकी है। विराम। पैरा चेंज। मेरा यह भी निवेदन है कि पुलिस व्यवस्था को इस संबंध में काफ़ी चौकस रहना चाहिए तथा वह मादक पदार्थों की मांग एवं पूर्ति की मात्रा पर कड़ी निगाह रखे। विराम। कई लोग मादक पदार्थों के क्रय विक्रय में पुलिस की मिली भगत की भी शिकायत करते हैं, जो किसी हद तक सही है, लेकिन शत प्रतिशत सही नहीं है। दूसरी ओर वर्तमान कानून भी इस दिशा में काफ़ी सक्षम नहीं है। सबसे ज़रूरी पदार्थों की सेवन करने वाले नए मरीज न बनने पाएँ। इसके साथ साथ इस बात यह है कि लोगों में इसके प्रति जागृति पैदा की जाए ताकि नशीले का भी ख्याल रखा जाए कि जो व्यक्ति इनके सेवन के आदी बन चुके हैं, उनके इलाज की पूरी सुविधाएँ अस्पतालों में उपलब्ध कराई जाएँ। विराम। अगर संभव हो तो इसके लिए अलग अस्पताल कायम किए जाएँ, जहां पर इनकी इस आदत को छुड़ाया जाए और उन पर पूरी निगाह रखी जाए ताकि अस्पताल से चले जाने के बाद भी वे इस आदत के दोबारा शिकार न बनने पाएँ और एक अच्छा नागरिक बनकर जीवन व्यतीत करें। समाप्त।